सो गाइस, अगर आप लोग रियलमी के फ़ोन यूज़ कर रहे हैं और अगर आपके फ़ोन में कुछ फिंगरप्रिंट में इस टाइप का एरर शो करे जिसमें लिखा रहता है Fingerprint Sensor Not Working, तो क्या है इसका सॉल्यूशन, इस वीडियो में बात करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। तो सॉल्यूशंस तो आपको यहीं पे देखने को मिलेगा जिसमें लिखा रहता है रिस्टार्ट your phone. तो सिंपल आपको अपने फ़ोन को एक बार स्विच ऑफ करना है, स्विच ऑन करना है, रिस्टार्ट करना है, then काफ़ी चांस है कि प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी, ठीक है। या फिर अगर ये तरीका काम नहीं करता तो सेकंड आपको अपने फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करना है। उसके बाद सिस्टम सेटिंग्स पे आप लोग क्लिक करेंगे, then आपको क्लिक करना होगा बैकअप एंड रीसेट पे, then reset phone पे क्लिक करें और एक बार अपने फ़ोन की जो सेटिंग्स होती है उसे रीसेट कर दे। इसमें आपका कोई भी डाटा डिलीट नहीं होगा, आपको निश्चिंत रहना है। तो सिंपल आपको यह दो मेथड को यूज़ करना है, then ये जो आपको एरर आ रहा था, जो आपको प्रॉब्लम आ रही थी, वो डेफिनेटली फिक्स हो जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.